नमस्कार दोस्तों, Competition Community elearning platform में आपका स्वागत है। इस si विशेष कक्षा में मैं अनिकेत देवांगन आप लोग के लिए फिर से अर्थव्यवस्था से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नावली यहाँ पर लेकर आया हूँ, जो कि आपके प्रारंभिक परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर महत्वपूर्ण है। तो चलिए देर ना करते हुए आज की हम लोग यहाँ पर विषय सूची को देखते हैं। और आज की विषय सूची कुछ इस प्रकार है। आज सर्वप्रथम हम लोग यहाँ पर पढ़ने वाले हैं बैंक के बारे में। तो बैंकों के इतिहास से संबंधित हम लोग यहाँ पर प्रश्न देखेंगे। बैंक क्या होते हैं, बैंक के क्या कार्यप्रणाली है, बैंक के क्या-क्या प्रकार है और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया क्या इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर प्ले करती है और कौन-कौन से कार्यों को यहाँ पर निष्पादित करती है या परफॉर्म यहाँ पर करती है। तो चलिए बिना देर के हुए हम लोग पहले प्रश्न की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। और पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि भारत में सर्वप्रथम यहाँ पर स्थापित बैंक है। तो हम लोग देखते हैं कि भारत में सर्वप्रथम कौन सा बैंक यहाँ पर स्थापित किया गया। तो हम देखते हैं कि 1770 में भारत में सर्वप्रथम यहाँ पर बैंक ऑफ, बैंक ऑफ हिंदुस्तान की यहाँ पर स्थापना की गई थी, जो कि यूरोपीय पद्धति पर यहाँ पर आधारित देश की सबसे पहली यहाँ पर क्या थी, बैंक थी। तो ध्यान में रखना, भारत में सर्वप्रथम स्थापित बैंक जो है वो कौन सा बैंक है यहाँ पर, ध्यान में रखिएगा, बैंक ऑफ हिंदुस्तान है। वही हम लोग क्या देखते हैं कि पंजाब नेशनल बैंक, एक तो इसकी स्थापना सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे 1894 में यहाँ पर हुई है। ये सर्वप्रथम यहाँ पर भारतीय बैंक है। तो हम लोग क्या देखेंगे कि पूरा अगर भारतीय की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो भारत, पहला भारतीय यहाँ पर बैंक कौन सा है यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, पंजाब नेशनल बैंक। वही हम लोग क्या देखते हैं कि भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना हम लोग क्या देख रहे हैं, काफ़ी आगे चलकर होगी यहाँ पर भाई अठारह सौ, चार से हम लोग क्या देख रहे हैं, अठारह सौ, अठारह सौ चालीस, अठारह सौ यहाँ पर तिरालीस, अलग अलग बैंक को मिलाकर बाद में इंपीरियल बैंक बनेगा। 1955 में हम लोग क्या देख रहे हैं, आ, इसे हम लोग किस नाम से जानेंगे यहाँ पर, भाई भारतीय स्टेट बैंक के रूप से हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर इसको जानेंगे। तो आगे चल के देखेंगे हम लोग। वही हम लोग क्या देख रहे हैं कि भारतीयों द्वारा जो यहाँ पर पहला संचालित यहाँ पर बैंक है वो कौन सा बैंक है, 1881 में अवध कमर्शियल बैंक। तो ध्यान में रखना, पूर्णतः भारतीय बैंक कौन सा, प्रथम तो पंजाब नेशनल बैंक। अगर यहाँ पर पूछा गया कि भारतीयों द्वारा संचालित, भारतीयों द्वारा संचालित यहाँ पर प्रथम बैंक की यहाँ पर संचालित प्रथम बैंक की अगर बात करें तो कौन सा होगा यहाँ पर, अवध कमर्शियल बैंक। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, अगर भारत में सर्वप्रथम बैंक की बात करें तो बैंक ऑफ हिंदुस्तान भारत का सर्वप्रथम क्या था यहाँ पर, बैंक था। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। भारत में बैंकिंग संबंधी गतिविधियों के लिए यहाँ पर नियामक संस्था है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि भाई बैंकिंग एक्टिविटी को कौन यहाँ पर रेगुलेट करती है, तो ध्यान में रखना भारत में इसके लिए एक सर्वोच्च संस्था है, एक इंडिपेंडेंट बॉडी है, ठीक है, जो हमारे यहाँ बैंकिंग रिलेटेड यहाँ पर जितनी भी एक्टिविटी है उसको कंट्रोल करने का काम, उसको रेगुलेट करने का काम करती है, और वो जो सर्वोच्च संस्था है उसे हम यहाँ पर कहते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया या भारतीय रिजर्व बैंक के नाम से हम लोग यहाँ पर जानते हैं। तो ध्यान में रखिएगा, ऑप्शन ए क्या होगा यहाँ पर करेक्ट होगा कि भारत में बैंकिंग संबंधी गतिविधियों के लिए यहाँ पर जो नियामक संस्था है वो कौन है यहाँ पर, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में बैंकों का पहली बार राष्ट्रीयकरण कब हुआ? तो हम लोग क्या देख रहे हैं, आज़ादी के बाद में बैंकिंग सेक्टर को मजबूती प्रदान करने के लिए अलग-अलग समय में सरकार द्वारा काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर प्रयास किए जाने लगे। चूँकि हम लोग क्या देखे थे कि भाई हमारा उद्देश्य क्या रहा था शुरुआत से ही कि नेशनल इनकम को हम लोग को तेज़ी से क्या करना है यहाँ पर मल्टीपल करना है। तो नेशनल इनकम को मल्टीपल कैसे किया जाए, भाई उद्योग और धंधे हमको यहाँ पर क्या करने पड़ेंगे, स्थापित करने पड़ेंगे। और उद्योग धंधे स्थापित करने के लिए अपने को किसकी ज़रूरत पड़ेगी, पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। एक सशक्त यहाँ पर बैंकिंग सिस्टम की यहाँ पर अपने को ज़रूरत पड़ने वाली है। तो हम क्या देख रहे हैं कि आज़ादी के बाद से जो बैंक थे उतने अच्छे से यहाँ पर अच्छे तरीके से परफॉर्म नहीं कर पा रहे थे। तो गवर्नमेंट ने क्या सोचा, क्यों ना इनका यहाँ पर राष्ट्रीयकरण कर दिया जाए। तो राष्ट्रीयकरण से क्या समझते हैं, जब गवर्नमेंट जो है किसी निजी कंपनी के 50% से ज़्यादा शेयर क्या कर ले यहाँ पर खरीद ले, तो उसका क्या हो गया, राष्ट्रीयकरण। दैट मीन्स जो पहले प्राइवेट थी और जिसका 50 से ज़्यादा प्रतिशत यहाँ पर शेयर किसने यहाँ पर रखा है अपने पास में, गवर्नमेंट ने रखा है। ऐसे हम लोग क्या देख रहे हैं, बैंक को हमने क्या बोला यहाँ पर, राष्ट्रीयकृत बैंक। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि धीरे धीरे यहाँ पर बैंकिंग सेक्टर को, अ, सशक्त बनाने के लिए, पूरे देश में यहाँ पर सशक्त करने के लिए यहाँ पर, ताकि एक इन्वेस्टमेंट के लिए यहाँ पर पैसा बैंकों के माध्यम से यहाँ पर पूरे देशवासियों को यहाँ पर मिल सके, बैंकों को राष्ट्रीयकरण यहाँ पर किया जाने लगा। और सबसे पहले हम लोग क्या देख रहे हैं, 19 जुलाई 1969 को 14 यहाँ पर बैंक का क्या किया गया, यहाँ पर विलय किया गया। तो ध्यान में रखिए, भारत में बैंकों का पहली बार राष्ट्रीयकरण, अ, कब हुआ, 1969 में हुआ। वही हम लोग क्या देखते हैं कि आगे चल के 6 और जो यहाँ पर बैंक हैं, आगे चल के हम लोग क्या देख रहे हैं कि 15 अप्रैल 1980 को 6 और बैंक का यहाँ पर क्या किया गया था, 6 बैंक का राष्ट्रीयकरण यहाँ पर किया गया था। तो 1980 की बात जब हम लोग यहाँ पर करते हैं तो कुल राष्ट्रीयकृत बैंक कितने थे यहाँ पर, टोटल 20। बाद में हम लोग क्या देखते हैं कि जो न्यू बैंक ऑफ इंडिया है वो क्या हो जाएगा, दिवालिया हो जाएगा। और जब दिवालिया होगा तो उसे हम यहाँ पर किस में मिला लेते हैं, पंजाब नेशनल बैंक में। और जब वो दिवालिया हो जाता है तो एक राष्ट्रीयकृत बैंक कम हो जाता है और बैंक कितने हो जाते हैं, 19। वर्तमान की अगर जब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो वर्तमान में हम क्या देख रहे हैं कि 1 अप्रैल 2020 से बैंकों का मर्ज होना यहाँ पर क्या हुआ था, चालू हुआ था। और वर्तमान में हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं तो राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या हम लोग देखते हैं तो कितनी है यहाँ पर, वर्तमान में राष्ट्रीयकृत बैंकों की संख्या कितनी है यहाँ पर, 11 है। वही अगर पब्लिक सेक्टर बैंक की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं या सरकारी बैंक की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो उसकी संख्या होती है यहाँ पर 11। तो राष्ट्रीयकृत यहाँ पर, तो सारे राष्ट्रीयकृत बैंक यहाँ पर क्या कहलाते हैं, सरकारी बैंक कहलाते हैं। लेकिन सर, सारे सरकारी बैंक यहाँ पर राष्ट्रीयकृत बैंक नहीं है। तो 11 ये बैंक जो यहाँ पर राष्ट्रीयकरण जिनका यहाँ पर किया गया था, प्लस हम लोग क्या देख रहे हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अगर इसे मिला दें तो वर्तमान में हम लोग क्या देख रहे हैं कि कुल सरकारी जो बैंक है वो अपने पास में कितने हैं, 12। और वही अगर बात करें तो कुल राष्ट्रीयकृत बैंक अपने पास में कितने हैं, तो वर्तमान में कितने हैं, 11 है। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि भारतीय रिजर्व बैंक से संबंधित निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो यहाँ पर आरबीआई से रिलेटेड कुछ यहाँ पर स्टेटमेंट यहाँ पर दिए हुए हैं, इसमें से अपने को देखना है कि सही क्या है और गलत क्या है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, रिजर्व बैंक यह सबसे शीर्ष बैंक है, बिल्कुल सही। हम लोग क्या देख रहे हैं कि देश का सर, सबसे शीर्ष जो बैंक है यहाँ पर वो कौन है, यहाँ पर आरबीआई। यह मुद्रा आपूर्ति को नियमित करता है। तो बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं, ये मनी सप्लाई को यहाँ पर रेगुलेट करने का यहाँ पर काम कर रहा है। तो जब मनी सप्लाई यहाँ पर ज़्यादा बढ़ जाती है तो उसको कम भी आरबीआई कर, करने के लिए यहाँ पर जो रेट्स है उसको चेंज करेगा, और जब यहाँ पर अधिक मतलब कम हो जा रही है तो उसको अधिक करने का भी काम कौन करेगा, यहाँ पर आरबीआई अपने पॉलिसी के थ्रू यहाँ पर करेगा। तो बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं, मुद्रा आपूर्ति को नियमित करता है, ये भी करेक्ट है। तीसरा, यह व्यापारिक घरानों को ऋण प्रदान करता है। तो ध्यान में रखिए, आरबीआई केवल और केवल अपने यहाँ पर क्लाइंट को ऋण यहाँ पर प्रदान करता है, किसी व्यापारिक घराने को यहाँ पर ऋण प्रदान आरबीआई नहीं करता। ये कमर्शियल बैंक जो है वो अदर अदर लोगों को यहाँ पर ऋण क्या करते हैं, यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। यह नाबार्ड के कार्यों का पर्यवेक्षण करता है। बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं, National Bank for Agriculture and Rural Development, या जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, नाबार्ड। नाबार्ड को वित्त पोषण करने का काम, उसका पर्यवेक्षण करने का काम, ये भी किसके अंडर में, यहाँ पर आरबीआई के अंडर में। तो ऑप्शन तीन मतलब स्टेटमेंट चौथा भी क्या होगा अपना यहाँ पर करेक्ट होगा। तो हम क्या देख रहे हैं, वन टू एंड फोर क्या है यहाँ पर करेक्ट है, तो ऑप्शन डी क्या होगा अपना यहाँ पर करेक्ट होगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में ही यहाँ पर प्रश्न बना हुआ है। वह केंद्र सरकार का बैंक है, बिल्कुल भी सही, बिल्कुल सही। हम लोग क्या देख रहे हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए जितनी यहाँ पर बैंकिंग एक्टिविटी है, जितनी भी यहाँ पर बैंकिंग एक्टिविटी सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए यहाँ पर है, वो आरबीआई ही क्या करता है यहाँ पर परफॉर्म करता है। तो ध्यान में रखना, स्टेटमेंट वन क्या होगा यहाँ पर करेक्ट होगा।
दूसरा, वो मौद्रिक नीति बनाता है और लागू करता है। तो बिल्कुल हम लोग क्या देखते हैं कि भारत में मौद्रिक नीति बनाने का काम और उसको रेगुलेट करने का काम पूरा और पूरा किसका है यहाँ पर, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का ही है। तो ऑप्शन टू क्या होगा अपना, करेक्ट होगा। फिर तीसरा हम लोग यहाँ पर देखते हैं, वह अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के सिलसिले में सरकार के एजेंट के रूप में यहाँ पर क्या करता है, काम करता है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, वह अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष या जिसकी बात हम लोग कर रहे हैं आईएमएफ की यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो आईएमएफ में आईएमएफ के सिलसिले में सरकार के एजेंट के रूप में काम करता है। तो बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं कि मैंने क्या बोला था कि अभी गवर्नमेंट के लिए जितने भी बैंकिंग एक्टिविटी है वो कौन यहाँ पर परफॉर्म करता है, आरबीआई परफॉर्म करता है। दैट मीन्स ये भी स्टेटमेंट क्या होगा, करेक्ट होगा। वह भारत सरकार के ऋणदान कार्यक्रम को यहाँ पर संचालित करने का काम करता है। तो देखो, अगर भारत सरकार की इनकम यहाँ पर कम है, एक्सपेंडिचर ज़्यादा है, तो खर्चों के लिए जो यहाँ पर ऋण लेकर आएगा वो भी कौन यहाँ पर उस ऋण की व्यवस्था करेगा, आरबीआई ही करेगा। तो दैट मीन्स हम लोग क्या देख रहे हैं, चौथा स्टेटमेंट भी यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के संबंध में यहाँ पर करेक्ट है। तो कहने का मतलब दोस्तों हम क्या देख रहे हैं, ये चारों ऑप्शन करेक्ट है। तो ऑप्शन सी क्या होगा अपना यहाँ पर सही उत्तर होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। और अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है, निम्नलिखित में कौन सा एक भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है। अब यहाँ पर भी यहाँ पर रिजर्व बैंक के कार्य के ऊपर में यहाँ पर प्रश्न बना हुआ है। देखते हैं, चलो साख नियंत्रण, बिल्कुल हम लोग क्या देख रहे हैं, आरबीआई ही यहाँ पर क्रेडिट कंट्रोल करने का या साख नियंत्रित करने का यहाँ पर क्या कर रहा है, काम कर रहा है। वहीं हम लोग क्या देख रहे हैं, अनुसूचित शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक या शेड्यूल्ड वाणिज्यिक बैंकों की शिखर संस्था के रूप में यहाँ पर काम कर रहा है। तो बिल्कुल शेड्यूल्ड बैंकों की एक शिखर संस्था के रूप में क्या कर रहा है, वो काम कर रहा है। शेड्यूल्ड बैंक किसे बोलते हैं? शेड्यूल्ड बैंक वो बैंक होते हैं दोस्तों जो आरबीआई एक्ट 1934 के जिन्हें शेड्यूल टू या अनुसूची दो में जिनको यहाँ पर क्या मिला है, जगह मिला हुआ है। ऐसे बैंकों को हम लोग क्या बोल रहे हैं, अनुसूचित बैंक बोल रहे हैं या अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक हम लोग बोलते हैं, जो आरबीआई एक्ट 1934 के जिनको शेड्यूल टू में या उनके अनुसूची दो में जिनको यहाँ पर जगह मिली हुई है, उन्हें हम क्या कहेंगे यहाँ पर, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक कहेंगे। ठीक है दोस्तों, वही हम लोग क्या देख रहे हैं, मौद्रिक नीति का निर्माण की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। तो इनमें से कौन सा कार्य नहीं है यहाँ पर, यहाँ पर पूछा गया है। ठीक है, तो मौद्रिक नीति का निर्माण की हम लोग बात करें तो बिल्कुल हम लोग क्या देखते हैं यहाँ पर कि मौद्रिक नीति का निर्माण या मॉनेटरी पॉलिसी भी कौन यहाँ पर डिसाइड करता है? तो ध्यान में रखना, हम क्या देख रहे हैं, ये भी किसका काम है यहाँ पर, भारतीय रिजर्व बैंक का ही क्या है यहाँ पर काम है। इसके अलावा यहाँ पर साख सृजन की यहाँ पर क्या कर रहा है, बात कर रहा है। तो देखो ध्यान में रखना, साख नियंत्रण के काम तो यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है, लेकिन साख सृजन के काम वो कमर्शियल बैंकों के माध्यम से करता है। कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि कमर्शियल बैंक जो है वो यहाँ पर लोगों को लोन प्रोवाइड करते हैं, ना कि यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पर लोगों को यहाँ पर लोन प्रोवाइड कर रहा है। तो इस प्रकार से हम लोग देखें तो इस ऑप्शन के अनुसार में ऑप्शन डी क्या होगा यहाँ पर करेक्ट होगा, क्योंकि साख सृजन के काम यहाँ पर कमर्शियल बैंक यहाँ पर करते हैं, ना कि यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, क्रेडिट प्रोवाइड करने का काम कौन करता है यहाँ पर, ये भाई कमर्शियल बैंक करते हैं, वाणिज्यिक बैंक करते हैं, जैसे एसबीआई वगैरह हो गया, पीएनबी वगैरह हो गया, इनके पास से ही यहाँ पर लोग यहाँ पर, हाँ, इनके पास ही यहाँ पर लोग लोन लेने के लिए क्या करते हैं दोस्तों, पहुँचते हैं। तो ध्यान में रखना, साख सृजन का काम यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का काम यहाँ पर नहीं है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। और अगला प्रश्न है, एक रुपये के नोट पर हस्ताक्षर होता है। तो ध्यान में रखना कि एक रुपये का जो नोट है वो वित्त मंत्रालय द्वारा जारी किए जाते हैं, फाइनेंस मिनिस्ट्री द्वारा, और जिस पे हम क्या देख रहे हैं, वित्त सचिव के क्या होते हैं यहाँ पर सिग्नेचर होते हैं। तो ध्यान में रखना, वित्त मंत्रालय के सचिव का क्या होता है दोस्तों यहाँ पर सिग्नेचर। तो एक रुपए के जितने, एक रुपए से जितने भी बड़े नोट हैं, ध्यान में रखना उसमें रिजर्व बैंक के governor that means Shaktikanta Das ji, जो वर्तमान के हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर गवर्नर हैं, उनका क्या रहेगा, सिग्नेचर रहेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर है, निम्नलिखित निम्न पर विचार कीजिए। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, अग्रणी बैंक योजना, नाबार्ड, इन बैंकों के स्थापित होने का सही ऐतिहासिक क्रम है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, ये अलग-अलग यहाँ पर बैंक है। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक या जिसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पर regional rural bank, regional rural bank, वही हम लोग क्या बोल रहे हैं, अग्रणी बैंक या जिसे हम बोलते हैं लीड बैंक, वही हम बोल, बोल रहे हैं national bank for agriculture and rural development या जिसे नाबार्ड बोल रहे हैं। और यहाँ पर किसकी बात की जा रही है, एस बी आई की यहाँ पर क्या की जा रही है, बात की जा रही है। तो इनको, इनके स्थापित होने के क्रम के आधार पर अपने को क्या करना है, यहाँ पर सेट करना है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, जो शुरुआत के यहाँ पर जो बैंक है वो फिनेंशियल इंक्लूजन या वित्तीय समावेशन के उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए यहाँ पर स्थापित समय-समय पर यहाँ पर की गई थी। तो जब, जब हम यहाँ पर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की यहाँ पर बात की जा रही है, चूँकि भारत गाँवों में बसता है, ठीक है, हम क्या देख रहे हैं कि 2 अक्टूबर, कब दोस्तों यहाँ पर 2 अक्टूबर 1975 को ग्रामीण बैंक या रीजनल रूरल बैंक की क्या की गई थी, स्थापना की गई थी। वही हम लोग क्या देखते हैं, लीड बैंक जो योजना है 1969 में यहाँ पर लाई गई थी। वही जिले के जो यहाँ पर सर्वाधिक शाखा वाला बैंक होता था, उस जिले के वित्तीय प्रबंधन या फाइनेंशियल मैनेजमेंट से रिलेटेड कार्य करने के लिए उस सर्वाधिक शाखा वाली बैंक को हम लोग क्या कहने लगे यहाँ पर, लीड बैंक कहने लगे। तो ये योजना जो आई है वो कब आई है, 1969 में आई है। वही अगर नाबार्ड की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो नाबार्ड जो यहाँ पर बैंक है उसकी जो स्थापना है वो 1982 में हुई। तो ध्यान में रखना, नाबार्ड को जो बैंक का दर्जा मिला हुआ है 1982 में मिला हुआ है शिवारमन समिति की यहाँ पर सिफारिश के आधार पर। लेकिन अगर नाबार्ड के गठन की हम लोग बात करते हैं तो 1964 में इसका यहाँ पर क्या हुआ था, गठन हुआ था, लेकिन इसको बैंक का दर्जा कब मिला यहाँ पर, 1982 में मिला। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, एसबीआई की बात हम लोग करते हैं तो 1955 में यहाँ पर एसबीआई की स्थापना यहाँ पर की गई थी। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि इन बैंकों के स्थापित होने का सही ऐतिहासिक क्रम क्या होगा। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि सबसे पहले कौन सा यहाँ पर बैंक स्थापित हुआ है, तो भारतीय स्टेट बैंक, तो चौथा। उसके बाद में हम क्या देख रहे हैं, अग्रणी बैंक योजना, दैट मीन्स लीड बैंक। फिर कौन आया यहाँ पर, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, दैट मीन्स 4 2 1 3। तो ऑप्शन बी क्या होगा यहाँ पर दोस्तों, करेक्ट होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नोट निर्गमन विभाग को न्यूनतम कितने मूल्य का स्वर्ण अपने स्टॉक में हमेशा रखना चाहिए? तो देखो, रिजर्व बैंक बैंक को यहाँ पर नए नोट छापने के लिए एक न्यूनतम यहाँ पर मिनिमम डिपॉजिटरी सिस्टम यहाँ पर 1956 में यहाँ पर लेकर आया गया था। कब? 1956 में एक मिनिमम यहाँ पर डिपॉजिटरी सिस्टम यहाँ पर लेकर आया गया था। और इसके अनुसार आरबीआई को नोट छापने के लिए 200 करोड़, कितना यहाँ पर दोस्तों, 200 करोड़ का संपत्ति उनके पास में यहाँ पर होना चाहिए। इस 200 करोड़ में 115 जो करोड़ है उसका क्या होना चाहिए, गोल्ड होना चाहिए, और 85 करोड़ का और 85 करोड़ का फॉरेन बॉन्ड एंड सिक्योरिटी और, और करेंसी के फॉर्म में यहाँ पर होना चाहिए। तो ध्यान में रखिएगा कि न्यूनतम कितने मूल्य का स्वर्ण स्टॉक अपने, आ, अपने स्टॉक में हमेशा रखना चाहिए, तो ध्यान में रखना 115 करोड़ का। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है, भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन अधिकृत है? ध्यान में रखना, जो भारत में यहाँ पर सिक्के हैं ये अधिकार गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए के पास में है। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए हम लोग क्या देख रहे हैं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही सारे यहाँ पर काम क्या करता है, संपादित करता है। तो ध्यान में रखना, भारत में सिक्के जारी करने के लिए कौन अधिकृत है, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपने टकसाल के माध्यम से यहाँ पर, या जहाँ पर कॉइन क्या होते हैं, मिंट होते हैं, वहाँ पर ये सिक्के क्या किए जाते हैं, यहाँ पर ढाले जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि प्रथम क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? तो ये क्वेश्चन को ऑलरेडी हम यहाँ पर देख चुके हैं। यहाँ पर बात की जा रहा है रीजनल रूरल बैंक्स की यहाँ पर बात की जा रही है, तो जिसकी स्थापना 2 अक्टूबर 1975 में की गई थी। ठीक है, तो ध्यान में रखिएगा कब, 1975 में की गई। अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक किस बैंक के अंतर्गत में यहाँ पर काम करता है? तो देखो जितने भी जो ग्रामीण बैंक होते हैं ना, ठीक है, वो गवर्नमेंट ने रूरल एरिया में बैंकिंग स्ट्रक्चर को पावरफुल बनाने के लिए और पूरे गांव तक यहाँ पर बैंकिंग, पूरे गांव को यहाँ पर बैंकिंग सिस्टम से जोड़ने के लिए यहाँ पर की गई थी। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, जो ग्रामीण बैंक है उस पर, ठीक है, चूँकि जो बैंक होते थे, निजी बैंक होते थे, वो उस एरिया, ग्रामीण एरिया में नहीं जाते थे क्योंकि प्रॉफिट वहाँ पे कम होता था। तो सरकार ने इनिशिएटिव लेते हुए इसमें शेयर निर्धारण किया इसके स्थापना के लिए। और हम लोग क्या देख रहे हैं कि सेंट्रल गवर्नमेंट टोटल अमाउंट का 50% कंट्रीब्यूट करता है। वहीं हम लोग क्या देख रहे हैं, उस पर्टिकुलर राज्य की जो सर्वाधिक यहाँ पर शाखा वाली बैंक होगी, वो जो बैंक होगी, कमर्शियल बैंक होगी, वो 35% क्या करेगी, कंट्रीब्यूट करेगी। वही हम लोग क्या देख रहे हैं, स्टेट बैंक का कंट्रीब्यूशन कितना रहता है यहाँ पर, 15%। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग क्या देख रहे हैं, हमारे यहाँ सर्वाधिक शाखा वाली बैंक कौन सी है यहाँ पर, एसबीआई। तो ध्यान में रखिएगा, छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक किस बैंक के अंदर में काम करता है यहाँ पर, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंतर्गत में ये क्या करता है, अपने सारे काम यहाँ पर संपादित करता है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर अगला प्रश्न है कि वाणिज्यिक बैंकों में गैर निष्पादनीय परिसंपत्तियों का अर्थ क्या है। तो यहाँ पर गैर निष्पादनीय संपत्ति या जिसे हम क्या बोलते हैं एनपीए या नॉन परफॉर्मिंग असेट की यहाँ पर क्या की गई है, बात की गई है। तो नॉन परफॉर्मिंग असेट क्या होता है, देखो ये एक ऐसा यहाँ पर ऋण ऋणी का खाता होता है, ठीक है ना, जिस पर सामने वाले ने लोन तो लिया है लेकिन काफ़ी लंबे समय तक उस लोन का ना ही प्रिंसिपल अमाउंट यहाँ पर पे किया है, ना ही हम लोग क्या देख रहे हैं उस पर कोई भी ब्याज की राशि वहाँ पर बैंक को पे की गई। तो एक ऐसा ऋण खाता है जो काफ़ी समय से, ठीक है, ऐसी इनएक्टिव यहाँ पर पड़ा हुआ है, ऐसे खाते को हम लोग क्या बोल रहे हैं, बैंकों के ऐसे सारी संपत्ति को हम लोग क्या बोल रहे हैं, नॉन परफॉर्मिंग असेट के नाम से हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर जानते हैं। तो ध्यान में रखिए, एक ऐसा ऋण ऋणी का खाता यहाँ पर, ठीक है, जो काफ़ी लंबे समय से यहाँ पर क्या है, इनएक्टिव है। इस खाते को हम लोग क्या देख रहे हैं, जो एनपीए है इसको तीन अलग अलग कैटेगरी में हम लोग क्या करते हैं यहाँ पर डिवाइड करते हैं, जिसमें जो पहली कैटेगरी है उसको हम लोग यहाँ पर बोलते हैं सब सिक्वेंट यहाँ पर कैटेगरी या सबसिक्वेंट असेट या अवमानक संपत्ति। एक ऐसी संपत्ति जिसमें मिनिमम हम लोग क्या देख रहे हैं, नब्बे दिनों तक कोई भी ट्रांजैक्शन ना हुआ हो। कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, नब्बे दिन तक यहाँ पर उसमें ना ही कोई ब्याज का भुगतान हुआ, ना ही हम क्या देख रहे हैं उसमें कोई भी प्रिंसिपल अमाउंट वहाँ पर दिया गया। ऐसे संपत्ति को हम लोग क्या बोल रहे हैं, अवमानक संपत्ति या फिर सबसिक्वेंट असेट के नाम से हम लोग क्या कर रहे हैं, जान रहे हैं। तो ऐसा 90 दिनों से अगर एक साल तक चलते रहता है, ठीक है, तो जो बैंक है अपने प्रॉफिट में से 15% पैसा अलग से हटाकर रखते हैं इस घाटे को भरने के लिए। ठीक है दोस्तों, वही अगर हम लोग देखें, अगर एक साल से ऊपर और तीन साल तक ऐसा ही चलते रहे, दैट मीन्स उस, अ, जो खाते पे किसी भी प्रकार का कोई भी यहाँ पर ट्रांजैक्शन ना हो या कोई भी वहाँ पर ऋण वापसी ना हो, ऐसे खाते को हम लोग फिर यहाँ पर क्या बोल-, बोलते हैं यहाँ पर, या ऐसे संपत्ति को हम लोग क्या बोलते हैं, डाउटफुल असेट। वही हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर तीन साल से ऊपर तक ऐसे यहाँ पर चलता रहे तो उसे हम यहाँ पर लॉस असेट के नाम से यहाँ पर जानते हैं। फिर जो बैंक वाले अपने खुद के प्रॉफिट से 100% पैसा अलग हटाकर रखते हैं ताकि इस एनपीए को यहाँ पर क्या किया जाए, भरा जा सके। तो ध्यान में रखिए, वाणिज्यिक बैंकों में गैर निष्पादीय संपत्ति, अ, परिसंपत्तियों का अर्थ क्या होगा। चलो ऑप्शन पहले में जाते हैं। तो बैंक जमा जिनका निवेश नहीं किया जाता, दूसरा पूंजी परिसंपत्ति जो प्रयोग में नहीं है, तीसरा ऋण जिन पर ब्याज तथा मुख्य रकम की वसूली नहीं होती। तो ऑप्शन सी क्या होगा दोस्तों, इसका करेक्ट होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न कहता है कि प्रतिछाया बैंक क्या होते हैं। तो प्रतिछाया बैंक या जिसको हम लोग यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, बैंकिंग, या जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, शेडो बैंकिंग। ठीक है ना, शेडो बैंकिंग या प्रतिछाया बैंकिंग, या हम क्या देख रहे हैं, एनबीएफसी, इसे और क्या बोल रहे हैं, NBFC, that means non banking finan-, financial company. मतलब एक ऐसी कंपनी की यहाँ पर बात की जा रही है जो, अ, बैंक नहीं होती लेकिन बैंक के जैसे एक्ट करती हैं। दैट मीन्स, अ, बैंकों का मुख्य काम क्या होता है, ये लोगों को यहाँ पर एक स्थायी खाता प्रदान करते हैं और उस स्थायी खाता में या तो पैसा जमा करने के लिए अलाउ करते हैं या फिर उस खाता धारक को यहाँ पर आवश्यकता पड़ने पर ऋण क्या करते हैं, यहाँ पर प्रदान करते हैं। वही हम लोग क्या देख रहे हैं कि नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी एक शेडो बैंक के जैसा यहाँ पर काम करता है। दैट मीन्स ये स्वयं बैंक तो नहीं होते लेकिन बैंकिंग एक्टिविटी परफॉर्म करेंगे। दैट मीन्स ये ग्राहकों को ऋण प्रोवाइड कर सकते हैं लेकिन उनको कोई भी स्थायी खाता, लाइक यहाँ पर सेविंग अकाउंट, लाइक यहाँ पर करंट अकाउंट, लाइक यहाँ पर फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट, ऐसा कोई भी अकाउंट इन लोग यहाँ पर प्रोवाइड नहीं करेंगे। ये केवल ऋण देने के उद्देश्य से यहाँ पर क्या किए गए हैं, बनाए गए हैं। ठीक है कि नहीं दोस्तों? तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं, ऋण देना हो या कोई एक पर्टिकुलर सेवा देना हो जैसे बीमा, कंपनी वगैरह हो गया, ये सब एनबीएफसी के अंतर्गत में आते हैं, मुथूट गोल्ड हो गया, या ऐसी कोई भी हम लोग क्या देख रहे हैं, कंपनी देख रहे हैं, ठीक है कि नहीं दोस्तों। तो कहने का मतलब हम लोग क्या देख रहे हैं कि शेडो बैंकिंग ये एक शेडो बैंक के जैसे यहाँ पर क्या करते हैं, यहाँ पर कार्य करते हैं और एक इंडियन यहाँ पर फाइनेंशियल मार्केट में एक बहुत बड़ी भूमिका यहाँ पर, अ, ऋण वगैरह देने के लिए यहाँ पर क्या करते हैं, निभाते हैं। तो ध्यान में रखिएगा। चलो ऑप्शन की ओर हम लोग यहाँ पर आ-, आगे बढ़ते हैं। तो बैंक के कार्य को बैंक द्वारा आउटसोर्स करना, तो ये ऑप्शन क्या होगा, गलत होगा। गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थाओं द्वारा वित्तीय तथा अन्य गतिविधियों को संपन्न करना, तो कहने का मतलब ये बैंक तो होते हैं, सॉरी ये बैंक तो नहीं होते, लेकिन बैंकिंग एक्टिविटी ये क्या करते हैं यहाँ पर परफॉर्म करते हैं। ये स्थायी खाता बस नहीं देंगे, लेकिन ऋण वगैरह या दूसरी सेवाएं लोगों को क्या करेंगे यहाँ पर परफॉर्म करेंगे, लोगों को प्रोवाइड करेंगे, ठीक है कि नहीं दोस्तों। इसे हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, शेडो बैंक बोलते हैं या प्रतिछाया क्या बोलते हैं हम लोग यहाँ पर, बैंक कहते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। भारत में बैंकों द्वारा प्राथमिक क्षेत्र ऋणदान से तात्पर्य किसको ऋण देने से है? तो यहाँ पर हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, प्राथमिक क्षेत्र या प्रायोरिटी सेक्टर की यहाँ पर क्या की जा रही है, बात की जा रही है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, चूंकि भारत, अ, सरकार यहाँ पर जो है भाई लोकतंत्र का सबसे बड़ी विशेषता ये होता है कि लोक कल्याण के लिए ये क्या करता है, यहाँ पर काम करता है। और चूंकि भारत में समस्याएं क्या हैं, ज़्यादा है, भारत में गरीब तबके के लोग या मध्यम वर्गीय प-, तबके के लोग यहाँ पर अधिक मात्रा में हैं, तो भारत सरकार का हमेशा ये मानना है कि अगर इनको इस स्थिति से, उन सामाजिक या आर्थिक परिस्थिति से निकालना है तो उनके ऊपर में खर्च करना या उनको सपोर्ट करना क्या है यहाँ पर ज़रूरी है। तो हमने क्या देखा है यहाँ पर कि इस क्षेत्र में आरबीआई भी क्या करता है, यहाँ पर पीछे नहीं हटता, और आरबीआई बैंकों को एक निर्देश जारी करता है कि अपने कुल लोन का कुछ जो अमाउंट है वो प्रायोरिटी सेक्टर में या प्राथमिकता क्षेत्र से जो लोग यहाँ पर जुड़े हुए हैं उनको यहाँ पर आपको लोन प्रोवाइड करना यहाँ पर क्या है, ज़रूरी है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि वे सारे बैंक जिनके 20 या 20 से अधिक शाखा हैं उनको अपने टोटल लोन अमाउंट का 40% प्रायोरिटी सेक्टर में लगाना होता है। कितना परसेंट दोस्तों, 40%। वही हम लोग क्या देख रहे हैं कि अगर 20 से कम यहाँ पर शाखा वाले बैंक हैं, ये पूरे देशी बैंक, विदेशी बैंक, सभी प्रकार के बैंकों के लिए यहाँ पर क्या है, अवेलेबल, अम, नेसेसरी है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, अगर 20 से कम शाखा वाला बैंक है तो अपने टोटल लोन अमाउंट का 32% के लगभग हम लोग क्या देख रहे हैं, इनको प्रायोरिटी सेक्टर में लगाना क्या होता है, ज़रूरी होता है। तो प्रायोरिटी सेक्टर कौन-कौन है, हम लोग क्या देख रहे हैं, एक तो सबसे पहले हम लोग क्या देख रहे हैं, एग्रीकल्चर, दूसरा हम लोग क्या देख रहे हैं यहाँ पर वीकर सेक्शन, फिर हम लोग क्या देखते हैं यहाँ पर, वही हम लोग क्या देख रहे हैं, एमएसएमई सेक्टर हो गया, एम ई सेक्टर हो गया, ये सब यहाँ पर क्या है, प्राथमिक क्षेत्र हैं। क्लियर है कि नहीं दोस्तों? तो हम लोग क्या देख रहे हैं कि प्राथमिक क्षेत्र ऋण दान से क्या तात्पर्य है, इनको यहाँ पर फंडिंग क्या करना है, हमको यहाँ पर प्रोवाइड करना है। तो देख रहे हैं कृषि आ गया, लघु माइक्रो एवं छोटे उद्यम आ गए, वही हम लोग क्या देख रहे हैं, दुर्बल वर्ग वर्ग आ गए। तो इन सभी के लिए यहाँ पर लोन की व्यवस्था करने का दायित्व तो किसने यहाँ पर रखा हुआ है, आरबीआई ने, और एक स्ट्रिक्ट गाइडलाइन यहाँ पर दिया हुआ है जो सभी बैंकों को मानना क्या होता है यहाँ पर ज़रूरी होता है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा, उपरोक्त सभी। चलिए अगले प्रश्न की ओर यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारत का औद्योगिक वित्त निगम किस रूप में यहाँ पर कार्य करता है? तो हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं औद्योगिक वित्त नियम या इंडस्ट्रियल, ठीक है, फाइनेंशियल कॉरपोरेशन की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, किस रूप में यहाँ पर काम करता है। तो देखो ये एक व्यापारिक बैंक के रूप में काम कर रहा है क्या? बिल्कुल भी नहीं। हम लोग क्या देख रहे हैं कि एक फाइनेंशियल, ठीक है, सब कॉरपोरेशन को Indian sorry industrial financial corporation की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं। तो ये ध्यान में रखना एक विकास बैंक के रूप में यहाँ पर काम करता है, और ध्यान में रखना ये कि औद्योगिक क्षेत्र में विकास हेतु ये वित्त की क्या करता है, यहाँ पर व्यवस्था करता है। तो इसे एक विकास बैंक के रूप में हम लोग क्या किए हैं, परिभाषित किए हुए हैं। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में कृषि के लिए पुनर्वित्त प्रदान करने के लिए सर्वोच्च यहाँ पर बैंक है। तो देखो कृषि और कृषि से संबंधित यहाँ पर जो थर्ड पार्टी को यहाँ पर लोन देने का यहाँ पर काम करता है वो कौन करता है, नाबार्ड करता है। देखो नाबार्ड यहाँ पर स्वयं कृषकों को लोन नहीं बांटेगा, ये ऐसे वित्तीय संस्थान को फाइनेंशियल सपोर्ट देगा जो कृषि या रूरल डेवलपमेंट से रिलेटेड यहाँ पर लोन लोगों को क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए हम लोग क्या देख रहे हैं, कौन यहाँ पर जिम्मेदार है, कौन है यहाँ पर, नाबार्ड। चलिए अगले प्रश्न की ओर हम लोग यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है यहाँ पर कि जिला साख योजना बनाई जाती है। तो ध्यान में रखना, मैंने ऑलरेडी ये चीज़ पहले आपको बताया कि जिले में हम लोग क्या देख रहे हैं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए सर्वाधिक शाखा वाले बैंक को हम लोग लीड बैंक क्या करते हैं यहाँ पर घोषित करते हैं, जो कि साख उस जिले की साख व्यवस्था की योजना बनाने का भी क्या करता है यहाँ पर काम करता है। तो सीधी सी बात है, इसका ऑप्शन क्या होगा, ए होगा, लीड बैंक के अंतर्गत। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए केवल इतना ही। तो आज हमने यहाँ पर बैंकों के बारे में यहाँ पर समझा, बैंकों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों पर यहाँ पर चर्चा किया जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर क्या थे, महत्वपूर्ण थे। तो आगे की क्लास के लिए बने रहिए Competition Community के elearning प्लेटफॉर्म में। जल्द ही नए क्वेश्चन के साथ हम लोग यहाँ पर आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।